तो हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज फोर बी के क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव के सोल्यूशन के बारे में। पिछली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर थ्री तक के सोल्यूशन को, ठीक है। तो आज की इस क्लास में हम क्या डिस्कस करेंगे, आज की इस क्लास का हम, हमारा जो टॉपिक है उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव के सोल्यूशन को, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो चलिए देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पर गिवन है, if a plus one upon a equal to p and a is not equal to zero, so that a cube plus one upon a cube equal to p bracket में पी स्क्वायर माइनस थ्री, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन गिवन है a plus one upon a की वैल्यू पी गिवन है और क्या डिफाइन किया गया है, a is not equal to zero, तो हमको शो क्या करना है, a cube plus one upon a cube equal to p bracket में पी स्क्वायर माइनस थ्री, ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले क्वेश्चन को करने के लिए क्या क्या क्वेश्चन में गिवन है हम ये लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन में गिवन क्या है, गिवन है हमारे पास a plus one upon a equal to p, ये गिवन है। अब क्वेश्चन में जो गिवन है उसके बेसिस पे हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। हमें प्रूफ क्या करना है, a cube plus one upon a cube, यानी क्वेश्चन में क्या किया गया है, जो वैल्यूज है उसका क्यूब किया गया है। देखिए ये हमारा गिवन में दिया गया है और ये हमें प्रूफ करना है, तो हमको रिलेट करना पड़ेगा, कौन से क्या करना पड़ेगा यहाँ पर क्वेश्चन को कैसे यहाँ पर इस वैल्यू से रिलेट कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या है, ए की पावर वन है और यहाँ पर कितना है, ए की पावर थ्री। अब यहाँ पर जो फॉर्मूले मैंने बताए हैं उन फॉर्मूले में से कोई एक आइडेंटिटी, कोई एक फॉर्मूला वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करें, अब यहाँ पर क्या दे रखा है, ए की a plus one upon a और यहाँ पर a cube plus one upon a cube, ठीक है। तो इसको इसके लिए क्या करें, ये जो इक्वेशन है इसको हम बोल देते हैं इक्वेशन वन, ठीक है। और हमको अगर ये प्रूफ करना है तो हम क्या कर सकते हैं, सिंपल है, यहाँ पर क्यूब है तो हम दो क्या करें, क्यूब कर दें दोनों साइड, क्या कर दें, ऑन क्यूबिंग बोथ साइड। अगर दोनों साइड हम क्या कर दें, क्यूब कर दें, क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा a plus one upon a का whole cube equal to p cube. बताइए इतनी चीज हो जाएगी। अब इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, जब हम क्यूब करेंगे तो होगा क्या, एक फॉर्मूला होता है किसका, ए क्यू ए प्लस बी का होल क्यूब का, क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी का होल क्यूब का। तो उस फॉर्मूले को एक्सपेंड करें तो ए प्लस बी का होल क्यूब क्या पढ़ाया है, a cube plus b cube, b की जगह पर कितना है one upon a, b cube plus three a b, a b की वैल्यू वन अपॉन ए और कितना a minus a plus b, अगर यहाँ पर प्लस में है तो क्या आ जाएगा, प्लस में ए प्लस बी यानी वन अपॉन ए और इक्वल टू यहाँ पर कितना रहेगा पी क्यूब, ये वैल्यू रहेगी, ठीक है। अब हमको क्या करना था, हमको a cube plus one upon a cube, देखिए यहाँ पर जब क्यूब किया तो यहाँ पर a cube plus one upon a cube आ गया कि नहीं। फॉर्मूला देखिए यहाँ पर कर क्या रहे हैं, यहाँ पर ए प्लस बी का होल क्यूब, क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी का होल क्यूब का जो फॉर्मूला होता है वो हमने एक्सपेंड किया है, a cube plus b cube और प्लस का Three a b, a plus b. ये फॉर्मूला हमने यहाँ पर एक्सपेंड किया है। बी की जगह पर यहाँ पर कितना है, वन अपॉन ए है। तो जब एक्सपेंड करेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं, a cube plus one upon a cube और प्लस देखिए ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो ये कितना आ जाएगा, three a plus one upon a equal to p cube. ये वैल्यू यहाँ से हो जाएगी। अब इक्वेशन वन में क्या गिवन है, इक्वेशन वन में देखिए क्या गिवन है, a plus one upon a equal to p. तो यहाँ पर ये जो a plus one upon a है इसकी जगह पर हम क्या वैल्यू पुट कर सकते हैं, ये वैल्यू पी पुट कर सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं, इसको इक्वेशन टू बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, इक्वेशन टू। तो क्या लिख सकते हैं, from equation one put, equation one से पुट कर रहे हैं तो a plus one upon a equal to कितना, a plus one upon a equal to p in equation, कौन सी इक्वेशन में पुट कर रहे हैं, इक्वेशन टू में पुट कर रहे हैं। तो इक्वेशन टू देखिए क्या हो जाएगी, जब a plus one upon a की जगह पर पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये ए क्यूब ऐसे ही आ जाएगा, plus one upon a cube आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर प्लस थ्री, यहाँ पर कितना है, a plus one upon a, a plus one upon a की जगह पर कितना पुट करना है, p equal to p cube, ये वैल्यू आ जाएगी। अब हमको सिर्फ और सिर्फ इतनी वैल्यू, देखिए क्या प्रूफ करना है, इस वैल्यू को प्रूफ करना है। तो बाकी जो वैल्यू है उसको राइट साइड पे शिफ्ट कर देते हैं, तो a cube plus one upon a cube equal to कितना आ जाएगा, पी क्यूब माइनस का थ्री पी, ये वैल्यू आ जाएगी। अब क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर क्या दिख रहा है, पी कॉमन दिख रहा है, यहाँ पर क्या दिख रहा है, पी कॉमन दिख रहा है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिख सकते हैं, a cube plus one upon a cube, क्या लिख सकते हैं, a cube plus one upon a cube. और यहाँ से अगर पी कॉमन निकाल लेते हैं तो क्या आ जाएगा, पी ब्रैकेट में कितना बचेगा, पी स्क्वायर माइनस का थ्री। देखिए जब यहाँ से पी कॉमन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, ये पी हट जाएगा यहाँ से, और यहाँ पर ए पी की पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जब पी कॉमन निकाला तो यहाँ पर पी की पावर थ्री था, तो पी की पावर थ्री से पी कॉमन निकालेंगे तो पी की पावर टू बचेगा और थ्री पी से कितना बचेगा, थ्री बच जाएगा। और यही वैल्यू हमको क्या करनी थी, प्रूफ करनी थी। देखिए यही हमको यहाँ पर प्रूव करना है, तो क्या लिख सकते हैं, हेंस प्रूव्ड। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन को करेंगे। एक बार फिर से देख लेते हैं हम लोगों ने क्या किया है। हमें वैल्यू गिवन थी a plus one upon a equal to p, और प्रूफ क्या करना था, a cube plus one upon a cube equal to p bracket में पी स्क्वायर माइनस थ्री। तो हमने क्या किया, जो वैल्यू गिवन है उसको नोट कर लिया, a plus one upon a equal to कितना होता है, पी। अब हमको ये वैल्यू प्रूव करनी है और हमको गिवन केवल इतना ही है, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, ये जो ये वैल्यू दी है इस पर सिंपल क्या कर दिया, क्यूब कर दिया दोनों साइड, दोनों साइड क्या कर दिया, क्यूब कर दिया। तो जब दोनों साइड क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, पावर थ्री दोनों साइड आ जाएगी। और यहाँ पर ए प्लस बी का ये जो क्यूब का फॉर्मूला होता है इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर इसको एक्सपेंड करते हैं तो क्या होगा, a cube plus b cube plus three a b a plus b, तो ए क्यूब और बी की जगह पर ये हो जाएगा, प्लस थ्री ए बी और ए प्लस बी यानी बी की जगह पर कितना रखना है, वन अपॉन ए, और यहाँ पर क्यूब आ जाएगा। देखिए यहाँ से ए से ए कैंसिल हो गया है। अब क्या करेंगे, सिंपल हम इसको a cube plus one upon a cube और यहाँ पर three a plus one upon a इस तरीके से यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, अब ये जो वैल्यू है ये हमको क्वेश्चन में गिवन थी, कितनी थी, पी थी। तो हमने इक्वेशन वन से क्या किया, इक्वेशन वन से इक्वेशन टू में इस वैल्यू की जगह पर क्या पुट कर दिया, पी पुट कर दिया, तो ये वैल्यू आ गई। अब इस थ्री पी को उधर शिफ्ट कर देते हैं राइट साइड में, तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, क्योंकि इधर क्या है प्लस में, तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। और यहाँ से अगर पी कॉमन निकाल लेते हैं तो क्या बचेगा, पी कॉमन निकालेंगे तो क्या बचेगा, पी स्क्वायर माइनस का थ्री, ये वैल्यू यहाँ से आ जाएगी, तो ये वैल्यू यहाँ पर प्रूफ हो जाएगी। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन समझ में आए तो वीडियो को पॉज कीजिए, इसको नोट कीजिए। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास क्या गिवन है। क्वेश्चन नंबर फाइव है if a plus two b equal to five then so that a cube plus eight b cube plus thirty a b equal to one twenty five. यानी यहाँ पर क्या गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है ए प्लस टू बी की वैल्यू गिवन है और हमें क्या करना है, शो करना है a cube plus eight a cube plus thirty a b equal to one twenty five, ये हमको प्रूफ करना है। ठीक है, कैसे करेंगे, सबसे पहला काम क्या होता है, क्वेश्चन में जो गिवन हो उसको नोट करते हैं। तो गिवन क्या है हमारे पास, गिवन है हमारे पास क्या गिवन है, a plus two b equal to कितना, फाइव गिवन है। इसका एक क्या कर देते हैं, क्वेश्चन वन बोल देते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो भी दिया वो क्या दिया है, क्यूब में गिवन है। जो भी वैल्यू हमें प्रूफ करनी हो किसमें प्रूफ करनी है, क्यूब में प्रूफ करनी है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे on cubing both side, cubing both side. अगर दोनों साइड क्या कर देते हैं, क्यूब कर देते हैं। क्यूब करने का मतलब क्या, पावर थ्री। क्यूब करने का मतलब कितना हो जाएगा, पावर थ्री कर देते हैं। तो ए प्लस टू बी की पावर कितना हो जाएगा, थ्री इक्वल टू कितना, फाइव की पावर थ्री। आप देखिए इस फॉर्मूले को ए प्लस बी के होल क्यूब के फॉर्मूले से इसको एक्सपेंड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा है ए प्लस टू बी का होल क्यूब, तो इसको जो ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला होता है उससे एक्सपेंड कर देते हैं। अब वो फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो फॉर्मूला क्या होता है, a cube plus b cube, b की जगह पर कितना है, टू बी है, प्लस कितना हो जाएगा, three a b, three a की जगह पर ए और बी की जगह पर टू बी है, और ए प्लस बी यानी a plus two b equal to five का क्यूब कितना होगा, फाइव को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करें, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। राइट साइड की देखिए वैल्यू आ गई यहाँ पर। आप सिंप्लीफाई कर देते हैं, इसको आंसर आ गया। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ए क्यूब प्लस का टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एट, टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एट बी क्यूब हो गया, और प्लस थ्री टू जा सिक्स कितना आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स आ जाएगा, सिक्स और ए इंटू बी कितना हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, और ये आ गया A plus two B equal to कितना, वन ट्वेंटी फाइव। इसको इक्वेशन टू बोल देते हैं। ये क्या हो गई, इक्वेशन टू हो गई। अब सिंपल क्या है, अभी हमारा राइट साइड की वैल्यू आ गई है, लेफ्ट साइड में ये वैल्यू आ गई। अब सिंपल क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं। तो देखिए ये जो वैल्यू है ये क्वेश्चन में हमको गिवन थी, यहाँ पर देखिए ये वैल्यू गिवन है। अब सिंपल क्या करते हैं, इस वैल्यू की जगह पर, इस वैल्यू की जगह पर क्या रख सकते हैं, ये वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो इक्वेशन वन से क्या बोल सकते हैं, फ्रॉम इक्वेशन वन क्या पुट कर सकते हैं यहाँ पर कि जो a plus B है, a plus two B equal to five, क्या करें, a plus two B equal to five put कर दें, putting in equation two. Equation two में a plus two B equal to कितना पुट कर दें, फाइव पुट कर दें। तो देखिए कितना आ जाएगा, ये ए क्यूब आ गया, एट बी क्यूब आ गया, प्लस सिक्स ए बी आ जाएगा, और ए प्लस बी की जगह पर कितना है, फाइव है, इक्वल टू वन ट्वेंटी फाइव। तो ये सिंप्लीफाई करते हैं, कितना आ जाएगा, A cube eight B cube और सिक्स फाइव जो कितना हो जाएगा, thirty A B equal to one twenty five. ये आपका प्रूफ हो गया, ठीक है, ये आपका यहाँ पर प्रूफ हो गया। क्या किया यहाँ पर, ये वैल्यू यहाँ पर गिवन थी, सिंपल क्या कर दिया, हमको ये प्रूफ करना था। तो यहाँ पर देखिए क्यूब है, यहाँ पर पावर वन है, तो सिंपल हमने क्या किया, दोनों साइड क्या कर दिया, क्यूब कर दिया। जब क्यूब किया तो ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला ओपन करेंगे, A cube plus B cube plus two A B plus three sorry three A B और ए प्लस बी। तो ए क्यूब का ए क्यूब हो जाएगा, बी की जगह पर टू बी है तो टू बी का क्यूब, थ्री ए और two B, A plus two B और फाइव का क्यूब कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव। इनको मल्टीप्लाई करके इस तरीके से लिख सकते हैं, ए क्यूब हो जाएगा, टू बी का एट क्यूब हो जाएगा, थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, और ए प्लस टू बी इसको ऐसे लिख लेंगे इक्वल टू वन ट्वेंटी फाइव। अब क्या किया, ए प्लस टू बी की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन थी, तो क्वेश्चन हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, ए प्लस टू बी की जगह पर क्या पुट कर सकते हैं, फाइव। तो वहाँ पर फाइव पुट कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स इंटू फाइव हो जाएगा। तो सिक्स इंटू फाइव कितना होता है, थर्टी, तो ये कितना आ जाएगा, थर्टी। आप देखिए ये जो वैल्यू ये क्या है, यही तुमको प्रूफ करना था, तो ये हमारा क्वेश्चन प्रूफ हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।